सबसे पहली रेस्पी है हमारी ये खूपसूरस से फ्रायम आप मार्केट से ले करके आते होंगे तरह तरह के तो आज हमेंने घर पर बनाएंगे खास बात ये है कि इसमें हमें गैस भी नहीं जलाना और जट पर से हम इनको बना सकते हैं आप डिजाइन देख सकते हो कितनी प् करते हैं आज की फ्रायम की रेस्पी तो इसके लिए हमने ले लिए एक कप साबुदाना आपको यहां पर मीडियम साइज वाला साबुदाना लेना है इन साबुदाना को हम मिक्सी के जार में डाल करके बढ़िया से ग्राइंड कर लेंगे तो आप देख सकते हो कितना पाउडर बनके तयार हो गया है अब हमें जरूरत होगी एकदम गरम खौलते पानी की तो हमने यहां पर एक लेक्टरिक कैटल ले ली है और इसमें हम तीन कप जितना साबुदाना लिया था नो उसका तीन गुना लेंगे पानी और इसको अच्छे से पानी को गरम कर लेंग हमें पूरा ही पानी हमें डाल देना है क्या हमने नाप किसपानी को लिया है मौत कर दे 20 मिनटबाद बाद देख सकते हो फ्रेंड साबुदाना अच्छे से फूल गया है काफी टीकी वी हो गया है तो अब हम क्या करेंगे इसको हातों की हैप से अच्छे से मसल करके एक बार मिक्स करेंगे क्योंकि एक जगह ठकके जैसा हो जाता है साबुदाना है इसलिए तो इसको हमें मसल करके बापस से चिखना कर लेना है ताकि यह नॉर्मल पेस्ट के फॉर्म में आ जाए अब हम क्या करेंगे colorful prime बनाने वाले हैं तो इस मिश्रन को थोड़ थोड़ा सा अलग-अलग कटोरियों में डालते जाएंगे और इसमें food color add करते जाएंगे आपको जिस color के भी पापड बनाने हो आप वो color यहां पर मिला सकते हो तो सबसे पहले हम यहां पर मिला रहे हैं yellow color तो इसको भी अच्छे से हमने mix कर दिया है अब यहां पर हमने एक दूदबाली थैली ले ली है आपके पास अगर piping bag हो तो वो भी आप ले सकते हो यह महंदी जैसी कौन भी बना के तयार कर सकते हो तो क्या करेंगे यह जो yellow color का मिश्रन है इसको हम दूदबाली थैली में डालेंगे और अ इस तरह से बैदे टोटल चार कलर की कौन बना कर के तयार कर लिया है मिश्रन को भर कर की तयार कर लिया है चलिए अब बनाना शुरू करते हैं अपने पापर बनाने के लिए थोड़े से हिस्चे को हम काटेंगे और यहां पर हमने एक प्लास्टिक शीट ले ली है इसमें हम तरह तरह की डिजाइन में पापर बनाएंगे जो भी आपको पसंद हो डिजाइन वैसी आप बना सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो मैं जलेवी जैसी डिजाइन दे रही हूँ और भी कई डिजाइन में हम इसको भी बनाने वाले हैं देखिए कितने आसानी से बनते जा रहे हैं, मैंने यापर कुछ HBCD भी लिख दी है, बच्चों को इस तरह की बहुत पसंद होते हैं, जैसा भी आप चाहे बना सकते हो, और ये लीजिए मैंने डेह सारे फ्रायम बना के तयार कर लिए हैं, कुछ मैंने भाइट कलर की भी बना तो चलिए इनको हम निकाल लेते हैं, मैंने सभी को अलग अलग निकाले के रख लिया है, ताकि आप देख सके कि कितने आसानी से ये पापर बन जाते हैं, ये देखिए, बहुत अच्छे से डिजाइन दार फ्रायम बन के तयार हो चुके हैं, अब हम इनको तलेंगे और बहुती डिजाइनर पापर की रेस्पी, तो ये हैं हमारे दूसरे तरीके के पापर, जो की देखने में बहुती खुबसूरत लगते हैं, बहुती यूनिक डिजाइनर की आती है, तो ये हम बनाएंगे चावल के पापर, चलिए देखते हैं, कैसे बनाना है, ये भी बहुत आसान सी रेस्पी है आप इने जहट पर से बना पाएंगे तो इसके लिए हमने ले लिया है यहां पर एक कब भर करके चावल का आटा और इसमें हम डालेंगे चार चुटकी मीठा सोडा यानि की खाने वाला सोडा आप यहां पर पापड़ खार का इस्तिमाल भी कर सकते हैं अ हमने आटा लगा लिया है तुरह सा हमने इसको सॉफ्ट आटा लगाया है अब इसकी चार बड़े साइस की हम लोईयां कट कर लेंगे और चार हम करेंगे चोटे साइस की और इनकी हम बॉल्स बना के तयार कर लेंगे कुछ इस तरह से जैसे कि मैं आपको वीडियो में दिख तो मैं यहाँ पर ग्रीन, ब्लू, रेड और यलो कलर की पापर बनाने वाली हूँ, तो सभी में हम थोड़ा-थोड़ा सा फूट कलर डाल देंगे, और इस फूट कलर को अच्छे से हम छोटी वाली बॉल्स में मिक्स करेंगे, और इन बॉल्स को बना लेंगे, कलर फुल, यह जो बड़ी वाली लोई है, इसको हमने रॉल बना लिया है, इसको अंदर रखेंगे, और अच्छे से हम इस तरीके से लपेट देंगे, यानि कि कवर कर देंगे छोटी वाली बॉल से, ताकि उपर एक कलर फुल लेयर इसके उपर आ जाए, और अच्छे से इसको इस तर कर लेते हैं, तो सारे रॉल बनके तयार है, अब यहाँ पर एक कढ़ाई में हमें डालना है पानी, पानी लगबग इतना डालना है कि आधी कढ़ाई तो भरी जाए, पानी को अच्छे से हमें गरम होने देना है, जब पानी में बबल जैसे दिखने लगे, पानी गरम हो जा हम 25 से 30 मिनट के लिए इनको अच्छे से खौलते पानी में उबालेंगे, हाई फ्लेम पर उबालना है ताकि यह बिलकुल कच्छे न रहे, तो चलिए हम इनको बढ़िया से उबलने देते हैं, तो यहाँ पर इनको उबलते हुए लगबग 25 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम यह काफी अच्छे से पक गए हैं, भाई चाबल के पापड बना रहे हैं तो इनको पकाना बहुत जरूरी है, अगर आपने अच्छे से नहीं पकाया तो यह फट भी सकते हैं, अब हम इनको ठंडा होने देंगे, ठंडा होने के बाद इन सभी रॉल को हम क्या करेंगे, एक पॉलीथिन ले ले लेंगे, या क्लिंग रैप, कुछ भी ले लीजे, फट पेपर भी ले सकते हो, इसमें अच्छे से लपेड देंगे, और इनको फ्रीजर में रख देंगे, दस मिनट के लिए, वह इसलिए रखना है, ताकि यह थोड़ी से हार्ड हो जाए, और इनकी हम जब कटिंग करें, तो यह आसानी से हमें काटते बन जाए, भी थुरा सा यह सॉफ्ट है, तो हमें इनको हार्ड करना है, फ्रीजर में रखने के बाद अब हम इनको खोल लेते हैं, और यह जो रॉल है यह बहुत हार्ड हो चुके हैं, तो अब हम क्या करेंगे, इनके चिप कट करेंगे, तो चिप काटने के लिए आप इन्हें चाकू से भी कट कर सकते हैं, ठीक है, इस तरह से, लेकिन बिल्कु पतले-पतले करिएगा, जितना पॉस्विल हो सके, उतना आपको इनको पतला काटना है, तो आप देखिए, मैं कितने पतले-पतले, इसके चिप कट कर रही हूं, कितनी बढ़िया, इसमें डिजाइन उभर के आ रही है, दूसर तरीका भी मैं आपको बदा देती हूं, अगर आपके पास चिप कटर है, यानि कि जो चिप काटने वाली मशीन है, उसकी मदद से भी आप इन्हें काट सकते हैं, तो यह देखिए, बस इस तरीके स पतले हो जाते हैं, और बहुत ही अच्छा इनका लुक भी आ जाता है, तो चलिए इनको रख देते हैं, धूप में सुखने के लिए, तो इन्हें सुखने में कम से कम देर दिन का समय लग गया है, और आप देख सकते हो, हमारे बहुत बढ़िया चावल की चिप स बनकर के त तो देखा हैनाय ने बनाना कितना आसान, तो चलिए फटाफट से हम इनको तल लेते हैं, तो यह भी आप घर पर बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं, और देखिए कितना बड़ा साइज हो जाता है, इनका बहुत ही बढ़िया बनते हैं, तो आप इस रेस्पी को ज़रूर ना के पापरं देखिए कितने छोटे साइस के पापर डाले और वड़े साइस के हो गए मार्केट से भी बड़ी साउदाना के पापर आप घर पर बना के तयार कर सकते हैं तो चलिए कैसे बनाना है तो इन पाकनों को बनाने के लिए आज मैं इस्तेमाल कर रही हूं मौटी वाला सावुदाना आप चाहे तो मेटियम साइज वाला सावुदाना भी यहां पर ले सकते हैं सबसे पहले क्या करेंगे इन साबुदाना को अच्छे से हम एक बार ढोलेंगे और कम से कम पांसे साथ घंटे रेश्ट के लिए छोड़ देंगे आप चाहे तो ओबर नाइट के लिए छोड़ सकते हैं रात को इस तरह से भिगो करके रख दीजे सुबह ये बड़ी अफूले तो हम क्या करेंगे इसमें रालेंगे नमक तो स्वादान सार इसमें नमक एड़ कर देंगे अच्छे से नमक को मिक्स कर देंगे और अब हम इनको अलग-अलग काटोरियों में डिवाइड कर लेंगे ठीक है जितने कलर के आप बनाना चाहते हैं उस हिसाब से इनको आप डि अहला देती हूं यह सिर्फ देने के लिए होता है तो बस इस तरह से थाली में जितने आराम से बन जाती हैं चूड़ी उतने हम रख देंगे और यह जो पापड जो साबुदाना थे ना कलरफुल इन साबुदाना को एक चम्मच हम डालेंगे और अच्छे से फैला लेंगे तो इस एक दम गोल बनाए थे सभी को फैला दिया है कडाई में हमने पानी गरम होने के लिए रख दिया है इस थाली को हम इसकी उपर रखेंगे और सिर्फ दो मिनट के लिए हम इसको ढख करके पकने देंगे दो मिनट में क्या होगा कि यह साबुदाना में बाइंडिंग आ जाएगी यह आप देख सकते हो साबुदाना के पापड हैं हमारे काफे अच्छी से पत चुके हैं ठीके इनमें सिर्फ हीट दलानी होती है ताकि इनमें बाइंडिंग आ जाए हमें इस पेसली अलग से पकाने की जरुवत नहीं होती है तो इस थाली को हम अलग निकाल लेते हैं और इनको हम तक अब करेंगे डी-mold करने के लिए इस तरह से धार वाला स्पेचलर ले लेंगे और उसकी मदश्य से हम इनको दी-mold कर लेंगे बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाते हैं बिलकुल भी दिक्कत नहीं होती है ये देखिए हो गए ना कितने आसानी से और नमें बड़ी अबाइल डेंग आ गई है सभी साबुदाना अच्छे से आपस में जॉइंट है तो इसी तरह से हम सभी साबुदाना को निकाल लेत आती है तो इस तरीके के भी आप पापर बना के तयार कर सकते हैं तो हमने धेर सारे पापर बना के तयार कर लिए हैं अब हम इनको दूप में बढ़िया से सूखने देंगे इनको सूखने में कम से कम देर से दो दिन का समय लग जाएगा क्योंकि थोड़ी से मोटे होते हैं तो थोड़ा सेंद को सूपने में टाइम लगता है तो सावुदाना की पापर जो हैं वो बहुत अच्छे से सूप चुके हैं और बनके बिल्कुल तैयार हैं देखिए मैंने एक सावुदाना का पापर तिरंगा में भी बनाया था ठीक है तो जैसी आपके इच्छो आप बना सकते हैं तो अब 2,000 से क्यों लाना घर पर ही हैं सावुदाना की ये पापड आप बना सकते हैं तो अमिर्च करते हूं कि आपको आज के कलर्फूल फॉदान की रैजिप अच्छी लगी होगी आपको 3 तरह की फॉद्वुद्टेज फॉद्वन ने बीडियो को लाइक शेर